क्या CA paisa kama पा रहे हैं? हाँ भाई बिल्कुल कमा पा रहे हैं। क्या आप लोग जानना चाहते हो कि मैंने पचास हज़ार रुपये पाँच मिनट में एक Client से कैसे कमाए? तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो भी CA जॉब में होते हैं वो सोचते हैं कि भाई हम साइड बाय साइड earn कर ही नहीं सकते क्योंकि हमारे स्कोप में कोई काम है ही नहीं, क्योंकि इन प्रैक्टिस वाले ही ऑडिट कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। बट ऐसा नहीं है, हमारे स्कोप में अभी भी काफ़ी सारे काम हैं जो हम कर सकते हैं और उससे अच्छा खासा पैसा earn कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो है वो है आईटीआर फाइलिंग। अब बंदे बोलेंगे कि यार आईटीआर फाइलिंग में क्या ही होगा, एक हज़ार दे देगा एक बंदा, दो हज़ार दे देगा, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सौ बंदों के हम आईटीआर फाइल कर लेंगे, फिर भी कितना दो लाख रुपए कमा पाएंगे, और वो भी सौ क्लाइंट्स मिलना बहुत मुश्किल है। तो मैं यही बोलूँगा भाई नंबर ऑफ क्लाइंट से मत जाओ, क्लाइंट ऐसे रखो जिनका रिफंड बन रहा हो, ठीक है। कुछ जैसे सैलरीड क्लास वाले बंदे जो होते हैं उनका क्या होता है, पाँच पाँच लाख रुपए टैक्स कटता है, छः लाख रुपए, ऐसे क्लाइंट आप पकड़ो। उसमें क्या होता है, हम लोग कैसे डील करते हैं क्लाइंट के साथ। मान लो मेरे पास एक क्लाइंट आया था, ठीक है, ये मैं रियल बता रहा हूँ कि मैंने पचास हज़ार कैसे कमाए। मेरे पास एक क्लाइंट आया, उसने बोला कि यार मेरा छः लाख का टैक्स कटा हुआ है, ठीक है, और आप मेरी आईटीआर फाइल कर दो सिंपल। उसकी कैपिटल गेन की भी इनकम थी, तो साइड बाय साइड उसका कुछ और भी टैक्स बन रहा था पंद्रह बीस हज़ार रुपये का। तो मैंने उसका पास्ट ट्रेंड चेक किया कि भाई उसका हर साल पाँच छः लाख रुपए टैक्स कट रहा है सैलरी से, और साथ में पंद्रह बीस हज़ार रुपये वो और टैक्स पे कर रहा है क्योंकि उसका कैपिटल गेन है। तो भाई मैंने देखा कि यार यहाँ पे हम अपना मतलब वहाँ पे मेरे को एक एज मिल गया कि मैं earn कर सकता हूँ। तो मैंने उस बंदे को बोला कि भाई आपका दो ढाई लाख रुपए मैं रिफंड करा दूंगा, ठीक है, तो उसके बेसिस पे मैं हम लोग चार्ज करते हैं, आपको पता ही होगा टेन परसेंट चार्ज करते हैं। बट मैंने वो क्लाइंट टू क्लाइंट डिपेंड करता है, लाइक उस क्लाइंट ने आज तक क्लेम ही नहीं किया, तो उसको अगर मैं पचास हज़ार भी वापस कराता तो वो बहुत खुश होता। तो वहाँ पे मैंने थोड़ा अपना रोल प्ले किया और उसे बोला भाई मैं पचास हज़ार रुपये लूँगा, तेरा ढाई लाख का रिफंड आ जाएगा और दो लाख रुपये आप रखना, पचास हज़ार मेरे। तो इस तरीके से आपको माइंड लगाना पड़ेगा, थोड़ा मनी माइंडेड बनना पड़ेगा, तभी आप earn कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरीके के आप अगर दस क्लाइंट भी बना लेते हो ना, तो भाई आपके साल में मतलब आईटीआर फाइलिंग तो एक ही बार होती है साल में, आपके ढाई तीन लाख रुपए कहीं नहीं गए हैं, ठीक है, सिर्फ आप आपके, क्योंकि दस क्लाइंट हो गया, आप सबसे बीस पच्चीस हज़ार रुपये बना लोगे ना तो अच्छा खासा पैसा earn कर सकते हो। अब दूसरा तरीका क्या है, जीएसटी रिटर्न, ठीक है, और टीडीएस रिटर्न। ये तो एक चलो छोटी चीज़ हो गई कि, बट बहुत ही मतलब इसमें क्या होता है, एक पैसिव इनकम बन जाती है आपकी। लाइक हर महीने आप जीएसटी रिटर्न फाइल करो, अगर दस बंदे भी हैं, हज़ार हज़ार भी दे रहे हैं, तो हर महीने का दस हज़ार आपका फिक्स हो गया। सेम ऐसी टीडीएस रिटर्न में क्वार्टरली आपकी पेमेंट आ रही है, तो वहाँ से भी एक आप इनकम जनरेट कर सकते हो। मतलब उसमें क्या होगा, आपकी रेगुलर इनकम बन जाएगी उससे। अब नेक्स्ट जो सबसे अच्छी खासी अभी हमारी ड्यू डेट भी आ रही है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, जो है हमारा जीएसटी ऑडिट। अगर आपको पता होगा कि भाई काफ़ी सारे बंदे जो जीएसटी नंबर लेकर आज के टाइम में बैठे हैं, तो उनको आप भाई कैसे भी करके क्लाइंट बनाओ, ठीक है। मैंने भी इतने सारे क्लाइंट कैसे बनाए, ठीक है, उसका भी एक तरीका है, अगर आप बोलोगे कमेंट करोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर बनाऊंगा कि क्लाइंट कैसे बनाए, ठीक है, क्लाइंट कहाँ से लेकर आए। अब मैं बताता हूँ जीएसटी एनुअल रिटर्न होती है और एक होती है जीएसटी ऑडिट। जीएसटी आर नाइन और नाइन सी आपने सुना होगा कि दो करोड़ से ऊपर टर्न ओवर होगा तो जीएसटी आर नाइन फाइल करनी होती है, और फाइव करोड़ से ऊपर होगा तो नाइन तो फाइल करनी करनी है और नाइन सी भी करनी पड़ती है। और वो हम लोग आराम से कर सकते हैं, उसके लिए कोई साइन की ज़रूरत नहीं है, कोई यूडिन की ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ पे भी आप अच्छा खासा अर्न कर सकते हो। तो साल में मतलब दो हमारे पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, लाइक आईटीआर फाइलिंग और एक जीएसटी ऑडिट, और साथ में आप जीएसटी रिटर्न, टीडीएस रिटर्न वगैरह फाइल करते रहो, उससे भी आपकी रेगुलर इनकम बनती रहेगी। तो मतलब हम अच्छा खासा इधर से भी अर्न कर सकते हैं। अगर आपको भी कोई ऐसा सोर्स पता है कि भाई जो सीए जॉब में है उनके पास ये भी तरीके हैं पैसे कमाने के, तो आप प्लीज़ कमेंट करके मेरे को बताओ, ठीक है। और ऐसी वीडियो अगर और चाहते हो आप तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.